तो दोस्तों अभी हम कड़े हैं रोड बर रास्ते पर और राइट टाउन एलाका है ये और ये सामने देखिए पेड़ों काटा जा रहा है और किसी ने कंप्लेंड क्यों सायर जल्दी किराब हैं यहां मैं मुरी बढ़र रही है तो दोस्तों ये कोई कालोनी में ये पेड़ लगा हुआ था और मैं रोड पर ही ये घर है किसी का और घर के जश्ट बगल पर ही ये बहुत पुराना पेड़ लग रहा है नजरा रहा है और बिलकुँ सूप चुका है और पुराना पेड़ है और अगर ये इसको काटा नहीं कि जाता तो कहीं ने कहीं छती गरस्त होता और जन आनी मान हो क्या हुआ है तो अच्छा किया कॉलनी वालों ने यहां के लोगों न नगर निकम प्रसासन को हो सकता है नहीं हमने कमप्लेन करी होगी और नगर निकम बाले लोग अपनी जे सीट मसीन लेकर आये ह। और उसके माद्ययम से इस पेल को काट रहे हैं मीचे स से काट के फिनिस कर दिया गया है यह देखी इस तरीके से गिरा और इसको खेंच दिया उपर से और यह गिरे ना इसलिए उपर के जो तना है उपर का जो छोर है एंड है उसको जेसीवी से बांद दिया गया है ताकि यहां वहां इसको गिरे ना और रोक के रखे हैं पूरे हम हम लोगों को ट्रैफिक भी पूरा जाम हो रहा है यह देखिए बिलकुल सूप गया है और इसको बांद के रखे थे होल्ड करके रखे लिए मसी तक यह अहां वहां रोड पर ना गिरे नहीं तो अगर रोड पर गिर जाता है तो फिर यह दो गंटे तीन गंटे की मसकत हो है नीचे गरिप चुका है अब साइद रास्ता खुल जाएगा और हम लोग चले जाएंगे तो दोस्तों फाइनली रास्ता खुल चुका है अब हम लोग निकल रहे हैं और दोस्तों चैनल को जुरू सब्सक्राइब कीजिए जबलपुर की है